हेलो दोस्तों नमस्कार, एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि हम अपने Realme phone को अपने स्मार्ट टीवी के साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों ये है हमारा Realme का फ़ोन। इस फ़ोन को टीवी से कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है कि हमें टीवी में वाईफाई कनेक्ट करना है। टीवी में वाईफाई कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने टीवी का रिमोट ले लेना है। रिमोट लेने के बाद यहाँ पर जो ये होम का बटन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है, तो आपके टीवी में होम स्क्रीन आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने टीवी में सेटिंग वाले आइकन पे जाना है, इस पर आपको ओके क्लिक कर देना है। यहाँ पर नेटवर्क एंड इंटरनेट का ऑप्शन आ जाएगा, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर वाईफाई के सामने एक बटन दिखेगा दोस्तों, तो इसे आपको ऑन कर लेना है। इसे मैंने पहले से ऑन कर रखा है। यहाँ पर इस प्रकार से जब आप ऑन करोगे तो यहाँ पर जो भी आपका वाईफाई है वो यहाँ पर शो हो जाएगा। तो यहाँ से आप वाईफाई कनेक्ट कर लीजिए। अगर आपको इसके लिए एक प्रॉपर वीडियो देखनी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक वीडियो का लिंक दे रखा है दोस्तों, उस वीडियो को जाकर आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि सेम वाईफाई, जो वाईफाई आपने अपने टीवी में कनेक्ट किया है, सेम वाईफाई आपको अपने फ़ोन में भी कनेक्ट करना है। तो यहाँ से हम अपने फ़ोन में भी सेम वाईफाई कनेक्ट कर लेंगे। वाईफाई कनेक्ट करने के बाद सिंपल हम क्या करेंगे कि हम अपने फ़ोन में सेटिंग ऐप ओपन करेंगे। ठीक है, फ़ोन में सेटिंग ऐप ओपन करने के बाद यहाँ पर हमें क्या करना है, ऊपर ही यहाँ पर कनेक्शन एंड शेयरिंग का ऑप्शन दिखेगा, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा, तो यहाँ पर लिखा होगा स्क्रीन कास्ट। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर लिखा होगा स्क्रीन कास्ट, इस पर हम क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर लिखा होगा search search for display device, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद हमें थोड़ी देर वेट करना है। यहाँ पर हमारे टीवी का नाम लिख के आ जाएगा, तो उसके लिए हमें थोड़ी देर वेट करना होगा। यहाँ पर टीवी का नाम लिख के आ चुका है, तो इस पर हम क्लिक कर देंगे और यहाँ पर स्टार्ट now वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ठीक है, जब हम स्टार्ट now वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारा फ़ोन है वो हमारे टीवी के साथ सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। तो इसी प्रकार से आप भी अपने फ़ोन को अपने टीवी के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।